गाइस यार फाइनली मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि हमारे महान राजा राव राम बख्श सिंह को जिस पेड़ पे फांसी दी गई थी, जिस पीपल के पेड़ में, तो आप लोग देख सकते हो ये दोस्तों वही पेड़ है। गाइस यार आज की वीडियो में मैं आप लोगों को एक ऐसी चीज़ दिखाने वाला हूं और एक ऐसे जाने माने पार्क को दिखाने वाला हूं और एक ऐसे राजा के बारे में बताने वाला हूं जिनको देखा जाए तो अठारह सौ सत्तावन की हुई क्रांति में काफ़ी ही बड़ा योगदान था। तो दोस्तों मैं आप लोगों को उन राजा का नाम बताता चलूँ तो उन राजा का नाम है राजा राव राम बख्श सिंह। तो अभी मैं उन्हीं के पार्क में आया हूँ और आप लोगों को यहाँ का बहुत ही सुंदर नज़ारा दिखाऊंगा। तो हे गाइस यार स्वागत है आज की मेरी एक नई ब्लॉग में। और दोस्तों यार आज मैं आप लोगों को एक ऐसी जगह दिखाने वाला हूं और आज मैं आप लोगों को एक ऐसे राजा के बारे में बताने जा रहा हूं जिनका आप लोगों को मैं बताता चलूं कि इतिहास के पन्नों में काफ़ी ही सुनहरे अक्षरों में उनका नाम दर्ज है। तो दोस्तों यार आप लोगों ने सुना होगा अमर शहीद राजा राव राम बख्श सिंह के बारे में। तो दोस्तों यार आज मैं उनके पार्क में आया हूँ। आप लोगों को पता होगा कि अठारह सौ सत्तावन की हुई क्रांति में उनका बहुत ही बड़ा योगदान था। तो दोस्तों यार यानी कि जिस पार्क में उनको फांसी दी गई थी और उन्हीं के पार्क में आज आए हैं। आप देख सकते हो पीछे का माहौल और ये है दोस्तों मेन गेट। तो अभी चलते हैं आप लोगों को अंदर का सीन दिखाते हैं और जिस पीपल के पेड़ के में उनको फांसी दी गई थी तो वो पीपल के पेड़ भी दिखाएंगे आप लोगों को। तो अभी ब्लॉग को स्टार्ट करते हैं और अभी चलते हैं पार्क के। हे गाइस यार ये है मेन एंट्री गेट की, आप लोग देख सकते हो। और यहाँ पर ये गेट लगा हुआ है कुछ पार्क के बारे में आप लोग देख सकते हो। और उसके बाद आप लोग देख सकते हो यहाँ का माहौल कुछ इस प्रकार है। तो अभी चलते हैं आप लोगों को पार्क के अंदर का सीन दिखाते हैं कैसे यहाँ पे पार्क काफ़ी दिन पहले का है, मतलब काफ़ी प्राचीन है। तो अभी आपको यहाँ की खूबसूरती दिखाते हैं। हे गाइस यार अभी फाइनली जो है कि मैं गेट के अंदर आ चुका हूं और आप लोग देख सकते हो यहाँ पार्क का क्या मौसम है, मतलब यहाँ पे क्या सुनहरा, यहाँ पे बहुत ही अच्छा पार्क बहुत ही सुंदरता से बना हुआ है। और अभी दोस्तों मैं आप लोगों को बताता चलूँ तो यहाँ पार्क का मेरा एक ब्लॉग पहले का है, लगभग तीन महीने पहले मैंने शूट किया था। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ का नज़ारा भी तीन महीने में काफ़ी कुछ ही चेंज हो चुका है। और अभी यहाँ की खूबसूरती मैं आप लोगों को बताता चलूँ तो अगर मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप यूपी में रहते हैं और अगर यूपी में आपने राजा राव राम बख्श सिंह का पार्क नहीं घूमा तो समझ लीजिए आपने कहीं नहीं घूमा। मतलब इतनी अच्छी खूबसूरती। और उस राजा के बारे में आप लोगों को बता रहा हूं जिनका अठारह सौ सत्तावन की हुई क्रांति में काफ़ी ही बड़ा योगदान है और उसके बाद अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में काफ़ी बड़ा योगदान आप लोग देख सकते हो यहाँ का नज़ारा। तो दोस्तों अभी मैं आप लोगों को यहाँ का सीन दिखाता हूँ बैक कैमरे से। हे गाइस मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि जैसे ही आप पार्क के मेन गेट से अंदर एंट्री लेंगे तो मतलब पार्क के दो साइड हिस्से हैं, यानी एक राइट और लेफ्ट एक। तो गाइस अभी आप देख सकते हो ये है राइट साइड, यहाँ पे काफ़ी अच्छी बैठने की व्यवस्था है। उसके बाद जो लेफ्ट साइड है गाइस, एक पार्क का हिस्सा देख सकते हो उधर साइड है, वहाँ पे भी काफ़ी अच्छे से मतलब बहुत ही बढ़िया से बना हुआ है। तो अभी आप लोगों को पूरे पार्क को घुमाते हुए हैं और यहाँ का नज़ारा दिखाते हैं।
राजा राम बख्श सिंह की, भारत माता की जय, भारत माता की जय, महात्मा गांधी अमर रहे, इंकलाब।
तो दोस्तों यार आप लोग देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी ही पर्यटक लोग घूमने के लिए आए हैं और पार्क में बहुत ही अच्छे से एंजॉय ले रहे हैं, झूले को झूल रहे हैं। तो अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ यहाँ पे एक बार हेलो बोल दीजिए सभी लोग, और एक बार राजा राव राम बख्श सिंह की जय बोलिए।
हेलो, जय।
तो गाइस यार फिर अभी मैं आप लोगों को यहाँ पे बैक कैमरे से दिखाता हूँ यहाँ का सारा सीन कैसा है।
दोस्तों यार आप लोग देख सकते हैं ये है मेन पार्क और ये पार्क का राइट साइड का हिस्सा है गाइस, जो कि लगभग मैं आपको बताता चलूँ तो लगभग पाँच सौ मीटर की दूरी में ये राइट साइड का हिस्सा है और पाँच सौ मीटर की दूरी में लेफ्ट साइड का हिस्सा है। यानी टोटल मैं आपको रेंज बताऊं तो लगभग पार्क का रेंज देखा जाए तो लगभग एक से डेढ़ किलोमीटर का है। और ये देखिए हमारे राजा राव राम बख्श सिंह की बहुत ही प्यारी प्रतिमा यहाँ पर बनी हुई है और यहाँ पर बोर्ड पर कुछ आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर लिखी हुई है कुछ स्वतंत्रता सेनानी राजा राव राम बख्श सिंह का इतिहास के बारे में। तो गाइज मैं आप लोगों को यार पूरा वीडियो दिखाता हूँ और यहाँ का सीन दिखाता हूँ।
सर मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि पार्क के राइट साइड पे यहाँ पे आप देख सकते हो बैठने की बहुत ही खास व्यवस्था है। मतलब एक प्रकार से आप देख सकते हो मतलब कि यहाँ पे मतलब पुराने ज़माने के टाइम में देखा जाए तो बहुत ही अच्छे से मतलब बनावट है यहाँ पे बैठने की। मतलब जो भी पर्यटक लोग आते हैं यहाँ पर बैठ सकते हैं, आराम से एंजॉय ले सकते हैं। और बाकी हिस्सा आप लोग देख सकते हो यहाँ पे कुछ इस प्रकार से है और यहाँ का नज़ारा आप लोग देख सकते हो। और अभी मैं आप लोगों को पार्क के लेफ्ट साइड का हिस्सा भी दिखाऊंगा जहाँ पर बहुत ही मतलब खूबसूरत फूल और कई सारे प्रकार के पेड़ भी हैं। तो अभी मैं आप लोगों को वहाँ का भी सीन दिखाता हूँ।
यार मैं यहीं पार्क में टहल रहा था और मैं आपको बताता चलूं कि इस पार्क में काफ़ी ही दूर से लोग आते हैं और लगभग देखा जाए तो लगभग पचास किलोमीटर दूर से आए हैं एक भाई साहब रायबरेली से। तो अभी आप देख सकते हो, एक बार हेलो बोल दीजिए। और मैं आपको यार दिखाना चाहता हूँ पार्क का बहुत ही यार बहुत ही धूप है और लगभग मैं आपको समय बताता चलूँ तो दोपहर के बारह बज चुके हैं।
गाइस सुंदर नज़ारा।
और आपका भाई यार इतनी मेहनत कर रहा है तो वीडियो को स्किप मत करो यार, आपका काम क्या है बस वीडियो को देखना और अगर पसंद आ जाए तो लास्ट में लाइक भी कर देना। तो जब आपका भाई इतनी मेहनत कर रहा है तो वीडियो को प्लीज़ देखो और हो सके तो वीडियो को लाइक करो और मुझे सपोर्ट करो।
यार फाइनली मैं आप लोगों को बताता चलूँ कि हमारे महान राजा राव राम बख्श सिंह को जिस पेड़ पे फांसी दी गई थी, जिस पीपल के पेड़ में, तो आप लोग देख सकते हो ये दोस्तों वही पेड़ हैं। और ये जो अंग्रेज थे ये साले इतने डरते थे कि मतलब फांसी देने के बाद उस पेड़ को भी कटवा दिया गया था, मगर उनके चाहने वालों ने वहाँ पर एक दूसरा नया पेड़ उगाया जो कि एक निशानी है। और आज के टाइम में आप लोग देख सकते हो इस पेड़ को। तो दोस्तों यार मैं अभी आप लोगों को उनकी बहुत ही प्यारी प्रतिमा को दिखाता हूं जो कि बहुत ही प्राचीन हो।
दोस्तों यार आप लोग देख सकते हैं फाइनली ये है राजा राव राम बख्श सिंह का बहुत ही प्राचीन स्मारक और काफ़ी प्यारी प्रतिमा है जो कि काफ़ी मतलब कि जब स्टार्ट मतलब बना था ये पार्क तब की बनी हुई। और आप लोग यहाँ पे कुछ पढ़ सकते हैं, यहाँ पे स्वतंत्रता सेनानी राजा राव राम बख्श सिंह का इतिहास के बारे में यहाँ पे कुछ लिखा है इन्फॉर्मेशन।
तो गाइस यार आप लोग देख सकते हो यहाँ का नज़ारा बहुत ही प्यारा है और काफ़ी पर्यटक लोग यहाँ पे घूमने के लिए आए हुए हैं और झूले की भी व्यवस्था बहुत अच्छी है। और अभी पार्क का जो लेफ्ट साइड हिस्सा है आप लोग वो देख सकते हैं। और अभी मैं चलता हूँ आप लोगों को वहाँ का भी सीन दिखाता हूँ। दोस्तों यार आप लोग देख सकते हैं ये है पार्क के लेफ्ट साइड का हिस्सा। यहाँ से मेन गेट एंट्री होती है मतलब पार्क के लेफ्ट साइड जाने के लिए। और आप लोगों को लेफ्ट साइड पे बहुत ही बड़े बड़े नारियल के पेड़ और उसके बाद बहुत ही अच्छे अच्छे फूल के पेड़, कई सारे मतलब पेड़ पौधे आप लोगों को देखने के मिलेंगे। तो अभी चलते हैं पार्क के लेफ्ट साइड हिस्सा, आपको यहाँ का भी नज़ारा दिखाते हैं। तो गाइस यार आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मतलब ये देखिए पेड़ कितने प्यारे, बहुत ही अच्छे पेड़ हैं यहाँ पर। और मैं आप लोगों को दिखाता चलूँ तो देखिए गाइस ये है नारियल के पेड़। और उसके बाद मैं आप लोगों को पार्क का नज़ारा दिखाता हूँ यहीं से, और उसके बाद अंदर भी चलते हैं। तो गाइस देखिए क्या खूबसूरती है पार्क की, मतलब अपने आप में बहुत ही बड़ी, मतलब आम पब्लिक के लिए हर एक के लिए ये पार्क खुला रहता है, हर कोई यहाँ पर आ सकता है। उसके बाद यहाँ का नज़ारा देख सकता है आप लोग, बहुत ही प्यारा नज़ारा है यहाँ का, आप लोग देख सकते हैं। दोस्तों यार आप लोग देख सकते हैं अभी हम पार्क के अंदर हैं और बहुत ही प्यारा नज़ारा है यहाँ का। मतलब आप लोग देख सकते हैं कैसे नारियल के पेड़ बड़े बड़े, और भी यहाँ पे क्या खूबसूरती है, मतलब मैं आप लोगों को बताता चलूँ अगर तो पीछे देखिए यहाँ पे दोस्तों आप लोगों को दिखाई दे रहा है यात्री शेड, यानी कि यहाँ पर जो दूर से लोग अतिथि लोग आते हैं यहाँ पर बैठने की बहुत ही अच्छी व्यवस्था है। और उसके बाद मैं आप लोगों को बताता चलूँ तो यार बहुत ही अच्छा है पार्क और काफ़ी ही प्राचीन है, तो आप लोग देखते रहिए। गाइस यार ये था आज का हमारा छोटा सा प्यारा सा ब्लॉग, और मैं आशा करता हूं कि आप लोगों ने मेरे द्वारा दिखाए गए राजा राव राम बख्श सिंह का बहुत ही प्यारा नज़ारा पार्क का, और जिस पार्क में यानी जहां पर राजा राव राम बख्श सिंह को फांसी दी गई थी वो पेड़ और उनकी बहुत ही प्यारी प्रतिमा को आप लोगों ने देखा। और मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों को यह छोटा सा ब्लॉग पसंद आया होगा। तो दोस्तों यार मैं आप लोगों से फाइनली ये कहना चाहता हूं कि आप लोग मेरे सेकेंड पार्ट का वेट करिए, जिसमें मैं आप लोगों को यहीं पार्क के लगभग डेढ़ किलोमीटर दूर माँ चंद्रिका देवी का बहुत ही प्यारा धाम है, तो मैं आप लोगों को वहां पे माँ चंद्रिका देवी के बहुत ही प्यारे दर्शन कराऊंगा। तो फिर आप लोग यदि सेकेंड ब्लॉग का पार्ट देखना चाहते हैं, इस ब्लॉग का सेकेंड पार्ट देखना चाहते हैं दोस्तों, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आप लोगों को नेक्स्ट ब्लॉग में माँ चंद्रिका देवी के बहुत ही प्यारे दर्शन मिल सके। तो दोस्तों फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।